DeadPool एंड Wolverine का टीजर आया और हम फैंस के होश उड़ गए। मैं इसका जितना डिटेल ब्रेकडाउन कर सकता था, मैंने उतना डिटेल ब्रेकडाउन किया, पर अभी भी कई ऐसे डिटेल्स बचे हैं जिनके बारे में बात करना बहुत जरूरी है। टीजर में हल्क से जुड़ी एक डिटेल थी, वुल्वरीन का एक आइकॉनिक लुक था। यहाँ हमें हल्का फुल्का हिंट है कि कौन वॉइड पर राज कर रहा है और सीक्रेट वॉर्स का बैटल वर्ल्ड शायद सबके सामने आ गया है। DeadPool एंड Wolverine पहली फॉक्स Marvel कैरेक्टर मूवी है एमसीयू के अंडर। इस बात पर हम ज्यादा स्ट्रेस क्यों नहीं डाल रहे? कुछ फैंस का कहना है कि टीजर में दिखने वाला टीवीए अलग है लोकी सीरीज में दिखने वाले टीवीए से। और क्या एमा कॉरिन चार्ल्स जेवियर की बहन Cassandra Nova का रोल प्ले कर रही है? आइए इन सब के बारे में डिटेल में बात करते हैं। तो दोस्तों, मैं हूं अमन सिन्हा और आज हम बात करने जा रहे हैं DeadPool एंड Wolverine के हिडन डिटेल्स के बारे में, जो कि शायद आपसे मिस हो गए। तो स्पॉयलर्स का ध्यान रखते हुए चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हल्क वाली डिटेल की बात करते हैं। तो DeadPool एंड Wolverine के टीजर के एक शॉट में हम DEADPOOL को कुछ दांतों के बीच ऊपर देखते हुए देखते हैं। उसकी शक्ल नहीं दिख रही, पर आप कह सकते हो कि वो परेशान दिख रहा है, और परेशान दिखेगा भी क्यों नहीं, वो हल्क के बेड पर जो है। ये है हल्क का बेड जो कि हमने देखा था थॉर रैग्नारॉक में। ये डिटेल ढूंढी है विगीज मॉल्स नाम के रेडिट यूजर ने। तो DEADPOOL हल्क के बेड पर है, तो इसका मतलब क्लियर है कि हल्क DEADPOOL की बैंड बजाएगा, पर उस सेंस में। तो क्या हमें स्कार की माँ के बारे में पता चल गया है? DEADPOOL का रोल प्ले करने वाले रायन रेनल्ड्स जिस पर डिज्नी फॉक्स डील हुई, उसी पर इसका पूरा फायदा उठाने निकल गए, जहां उन्होंने फ्री गाय मूवी में कैप की शील्ड और हल्क के हाथ यूज किए थे। तो उसके बदले हल्क भी तो DEADPOOL से कुछ लेगा। हालांकि मूवी में अगर हल्क हुआ और उसकी अगर Wolverine से लड़ाई हुई तो Wolverine का रोल प्ले करने वाले एक्टर ह्यूग जैकमैन का एक सपना सच जरूर हो जाएगा। अभी हाल फिलहाल इस बात की कंफ्यूजन भी हो गई थी कि Hulk Captain America Brave New World में होगा कि नहीं, पर मार्क रफेलो ने अभी तो कहा है कि वो नहीं होंगे। अब बात करते हैं वॉइड और अलायत की। तो हमने देखा कि टीजर के कई सारे इवेंट वॉइड में हो रहे हैं, जहां हमने अलायत को भी स्पॉट किया। अब ये वॉइड थोड़ा डिफरेंट है, जहां पहले वॉइड में माहौल थोड़ा डार्क और ठंडा रहता था, वहीं अभी इस वॉइड में रोशनी अच्छी खासी है और माहौल उतना ठंडा दिख नहीं रहा। इन सब के ऊपर ऐसा लग रहा है कि अलायत को कोई कंट्रोल कर रहा है, क्योंकि इतनी भीड़ में वो सिर्फ टीवी हंटर्स को क्यों मिटा रहा है। अब लास्ट टाइम हमने अलायत को देखा था रवोना के सामने, और रवोना के लुक से लग नहीं रहा था कि उसे अलायत का कोई डर है। तो कहीं रवोना तो अलायत को कंट्रोल करके वॉइड पर राज नहीं कर रही। प्लस वो लोग जो यहाँ मैड मैक्स स्टाइल में रह रहे हैं, उनमें से एक फैंस को Doctor Doom की तरह लग रहा है, पर Marvel Doctor Doom को कभी ऐसे नहीं दिखाएगा। हालांकि ये जो मशीन है वो ऐसा लग रहा है कि अलायत को समन करने के लिए बनाई गई है। इन सब के ऊपर कुछ फैंस के बीच बात चल रही है कि वॉइड एमसीयू का बैटल वर्ल्ड है। अब जो लोग नहीं जानते उन्हें मैं जल्दी से बता देता हूँ कि बैटल वर्ल्ड क्या है। जब कई सारे इंकर्जन्स की वजह से मल्टीवर्स तबाह हो गया, तब Doctor Doom ने बियॉन्डर्स की Powers को यूज किया और बर्बाद हुई दुनिया से बनाया बैटल वर्ल्ड। तब सारे मल्टीवर्सल बींग्स को वहां रखते हुए डूम ने वहां शांति बनाई और वहां का भगवान बनकर उस जगह को रूल किया। अब टीजर में वॉइड को देखकर ऐसा लग रहा है कि अगर इंकर्जन की वजह से सब कुछ तबाह हुआ तो वॉइड बहुत आराम से ऐसी जगह हो सकती है जहां सारे बींग्स बच के आए और हीरोज वापस मल्टीवर्स को रिस्टोर करने की तैयारी में लग जाएं। ये पूरी कन्वर्सेशन इसलिए भी हो रही है क्योंकि टीजर में सीक्रेट वॉर्स कॉमिक बुक भी दिखा, जिसमें बैटल वर्ल्ड की कहानी ही दिखाई गई है। क्या मूवी में दिखने वाला टीवीए अलग है? कुछ फैंस का कहना है कि यहाँ टीजर में जो हमें टीवीए दिखा वो अलग है लोकी सीरीज में दिखने वाले टीवीए से। कुछ तो ये तक कह रहे हैं कि ये टीवीए उस टीवीए का वेरिएंट है।
अब टीवीए के वेरिएंट्स नहीं हो सकते। टीवीए एक ही है जो कि पूरे मल्टीवर्स का ध्यान रखते हैं ताकि कैंग और ही हू रिमेन्स जैसी प्रॉब्लम्स ना आ पाएं। और जहां तक बात रही टीवीए के अलग दिखने की, तो टीवीए बदल जाना चाहिए लोकी के सब कुछ ठीक करने के बाद, जहां उनके काम करने का तरीका अब पहले से अलग है, जहां पहले वो ही हू रिमेन्स के हिसाब से चल रहे थे। प्लस मूवी के सेट सीरीज के सेट से अलग होते हैं, दोनों के प्रोडक्शन के लिए कभी सेम सेट यूज नहीं होता, इसीलिए यहाँ टीवीए अलग अलग दिख रहे हैं। हालांकि अभी भी टीवीए ने अपना रेट्रो लुक छोड़ा नहीं है, यहाँ दिखने वाले मॉनिटर अभी भी पुराने तरीके के ही हैं जैसे पहले थे। प्लस आपने ये डिटेल नोटिस किया, यहाँ एक जगह DEADPOOL दिख रहा है जो कि रायन रेनॉल्ड्स की वीडियो है, जहां वो एमी अवार्ड एक्सेप्ट कर रहे हैं वेलकम टू रेक्सम डॉक्यूमेंट्री के लिए, जिसके क्लब ओनर वो खुद हैं। यहाँ दिखने वाले टाइमलाइंस भी बहुत ब्यूटीफुली मल्टीवर्स ट्री डिपिक्ट कर रहे हैं। वुल्वरिन का ये लुक जबरदस्त है। ट्रेलर में DEADPOOL एक कसिनो में होता है जहां उसे वुल्वरिन दिखता है पीछे से। वुल्वरिन ने यहाँ व्हाइट टक्स पहना है। ये सेम लुक हमने पहली बार देखा था 1988 के वुल्वरिन इशू 8 में, पर वहाँ लुक सेम था पर टक्सीडो व्हाइट नहीं थी, जबकि अभी 2022 में हमारे सामने आई वुल्वरिन पैच कॉमिक सीरीज में हमें सेम लुक देखने को मिला था। और हम सब जानते हैं कि ये व्हाइट टक्सीडो कितनी देर तक व्हाइट रहने वाला है। प्लस कॉमिक्स में ऐसे पोकर गेम्स बेन ग्रिम यानी कि द थिंग होस्ट करता था, तो कुछ कॉमिक बुक फैंस का कहना है कि मूवी में इस सीन में बेन ग्रिम होगा, उसका बस टीजर के लिए सीजीआई हटाकर दिखाया जा रहा है। इन सब के ऊपर ह्यूग जैकमैन ने अपनी तरफ से मूवी का टाइटल भी एडजस्ट कर दिया है और ये बहुत फन टेक है। आप सोच के देखो कि ह्यूग जैकमैन ने एक टाइम पर खुद कहा था कि वो इस रोल में वापस नहीं आएंगे लोगन के बाद, पर इस मूवी के लिए उन्होंने कहा कि वो ये करना चाहते हैं, उन्हें अंदर से आवाज आ रही है। क्या हमें टीजर में Lady Deadpool दिखी? टीजर के एक शॉट में हम DEADPOOL को उजी चलाते हुए देख सकते हैं, पर कुछ फैंस के हिसाब से DEADPOOL नहीं है बल्कि उसकी वेरिएंट Lady Deadpool है और इसका सेंस भी बनता है क्योंकि हमने आज तक DEADPOOL को जितनी भी बार देखा है उसमें वो पिस्टल्स या कटाना ही यूज कर रहा है, जबकि Lady Deadpool यानी वांडा विल्सन को हमने कॉमिक्स में उजी जैसे वेपन्स चलाते हुए देखा है। प्लस ये ग्लव्स DEADPOOL के नहीं है, DEADPOOL के ग्लव्स के पीछे का पैटर्न ऑलमोस्ट ऐसा ही रहा है जैसा हमें आगे टीजर में भी दिख रहा है। अब DEADPOOL मूवी जहां टीवीए इन्वॉल्व हो वहां वेरिएंट्स ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता। अभी कुछ दिनों पहले ही इस बात की कंफर्मेशन आई थी कि मूवी में डॉग पूल भी है और मैं हैरान नहीं होऊंगा अगर हमें मूवी में और भी DEADPOOL वेरिएंट्स दिखते हैं तो, जैसा हमें DEADPOOL कॉप्स कॉमिक सीरीज में भी दिखे थे। क्या DEADPOOL एज ऑफ अल्ट्रॉन वाली लोकेशन पर है या वहां जहां लोगन मरा था? तो टीजर के एक शॉट में हम देख सकते हैं एक बर्फीली जगह, जिसको देखकर फैंस बोल रहे थे कि ये वो जगह है जहां स्ट्रकर को रोकने के लिए Avengers आए थे। पर एक रेडिट यूजर ने इस ट्रक को स्पॉट किया और बताया कि ये वही ट्रक है जिसके पास लोगन मरा था। अब ये अच्छा डिटेल है, पर ये कौन सी जगह है इससे किसको क्या फर्क पड़ता है। अब बात करते हैं मूवी के विलन के बारे में। ट्रेलर के एक शॉट में हमने एक गंजा सर स्पॉट किया और कई फैंस इसे कहने लगे कि ये चार्ल्स जेवियर हो सकते हैं, पर कुछ सोर्सेज के हिसाब से ये Cassandra Nova है, चार्ल्स जेवियर की ट्विन सिस्टर। अभी दिसंबर में ही इंडस्ट्रियल इनसाइडर डैनियल आरपीके ने अपने पेट्रियन अकाउंट में पोस्ट किया कि एमा कॉरिन Cassandra Nova का रोल प्ले करने वाली हैं। अब हमें टीजर में एमा कॉरिन कहीं नहीं दिखी, पर ये सर कहीं ना कहीं फेमिनिन वाइब तो दे रहा है। और क्या आप Cassandra Nova को जानते हैं? Cassandra Nova चार्ल्स जेवियर की ट्विन सिस्टर है, जिसे चार्ल्स ने अपनी माँ के पेट में ही मार दिया था।
पर वो मरी नहीं और उसने अपनी बॉडी खुद बना ली, प्लस उसके पास पावर है अपनी कॉन्शियसनेस को दूसरे में ट्रांसफर करने की। ये एक पावरफुल कैरेक्टर है, पर इसका DEADPOOL और Wolverine की स्टोरी में क्या रोल होगा? क्या वो इन दोनों का हीलिंग फैक्टर लेने आई है? हम कैसे इस बात पर जोर नहीं दे रहे कि ये एमसीयू की पहली फॉक्स Marvel कैरेक्टर मूवी है। ये पहली एमसीयू मूवी है जिसमें लीड कैरेक्टर है फॉक्स Marvel यूनिवर्स का, जिसका मतलब अब एक्समैन मूवी ज्यादा दूर नहीं है। एक बार फैंटास्टिक फोर मूवी भी हमारे सामने आ जाए तो फॉक्स Marvel कैरेक्टर का फ्यूचर और ज्यादा क्लियर हो जाएगा। ये बहुत बड़ी बात है। प्लस पहली आर रेटेड एमसीयू मूवी होना भी आगे आने वाले प्रोजेक्ट्स के लिए कई सारे रास्ते खोल रही है। संकेत म्हात्रे भी वापस आ गए हैं DEADPOOL को आवाज देने इस मूवी में। उन्होंने पहली DEADPOOL मूवी में भी वेड विल्सन को आवाज दी थी, पर दूसरी मूवी के लिए स्टूडियो ने रणवीर सिंह को चुना, जिससे नॉर्मल फैंस का तो मुझे नहीं पता, पर कोर फैंस बड़े निराश हो गए। पर अब नहीं, अब सब बढ़िया है। रायन रेनॉल्ड्स और ह्यूग जैकमैन फोर्थ और फिफ्थ एक्टर होंगे ट्वेंटी सेंचुरी फॉक्स से, जो कि एमसीयू में आ रहे हैं। इससे पहले इवान पीटर्स बोनर जोक मारने आए थे वांडा विजन में, Patrick Stewart Multiverse of Madness में आए और केल्सी ग्रामर हमें देखे हाल फिलहाल दी मार्वल्स के पोस्ट क्रेडिट सीन में। तो दोस्तों ये थे कुछ जबरदस्त डिटेल्स जो कि हमें पता चले DEADPOOL एंड Wolverine Teaser के बारे में। ये टीजर धूम मचा रहा है और हम फैंस को एक नए लेवल का एक्साइटमेंट दे रहा है। पर फिर भी अगर उससे कोई डिटेल मिस हो गई हो या आपको उसके नया फैक्ट इस वीडियो से रिलेटेड, तो प्लीज हमें कमेंट पर जरूर बताएं, हमारे सोशल मीडिया हैंडल पर हमारे साथ शेयर करें। हम हर जगह हैं। तो दोस्तों अगर आप हल्क को अपने वर्ल्ड ब्रेकर फॉर्म में देखना चाहते हैं तो मैं आपको हमारी world war Hulk series recommend करूंगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे कई सारे सुपर कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you guys, this is Aman Sinha and you are super super. Peace.